Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook Page को भी फॉलो करें। Facebook Page का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पूर्वोत्तर के प्रवेश द्वार सिलीगुड़ी से जुड़ेगा गोरखपुर, पर्यटन व उद्योग को मिलेगा बढ़ावा। बर्फ से ढके पहाड़ों और प्राकृतिक सुंदरता से भरपूर दृश्यों के बीच आधुनिक विकास, शॉपिंग मॉल और उभरते शहर के बारे में सोचकर देखें। सिलीगुड़ी शहर इसका एकदम परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। अपूर्वांचल बिहार के लोगों के इस रमणीक स्थान पर जाने में आसानी होगी। गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे का डीपीआर बनाने का कार्य शुरू हो चुका है। इससे पर्यटन व उद्योग को बढ़ावा मिलेगा। साथ ही भूटान, नेपाल व बांग्लादेश की यात्रा भी यहाँ से की जा सकेगी। किसानों को मुफ्त बिजली का तोहफा दे सकती है यूपी सरकार, उपभोक्ता परिषद ने की इस फॉर्मूले की पेशकश। uttar pradesh राज्य के किसानों को yogi सरकार मुफ्त बिजली का तोहफा दे सकती है। राज्य विद्युत उपभोक्ता परिषद का कहना है कि कुछ राज्यों की तरह यूपी में भी किसानों को आसानी से मुफ्त बिजली उपलब्ध कराई जा सकती है। अगर किसानों को बिजली की ये राहत मिलती है तो राज्य सरकार को उन्हें 2000 करोड़ रुपए की अतिरिक्त सब्सिडी देनी होगी। उपभोक्ता परिषद ने किसानों को मुफ्त बिजली देने के लिए सरकार को फॉर्मूला देने की पेशकश भी की है। 9 january को लखनऊ में होने वाली पीएम मोदी की रैली कैंसिल। यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर 9 january को लखनऊ में होने वाली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली स्थगित कर दी गई। सूत्रों के मुताबिक corona संक्रमण और मौसम खराब होने के कारण प्रधानमंत्री मोदी की ये रैली स्थगित की गई। हालांकि भाजपा की ओर से अभी इसकी पूरी तरह से पुष्टि नहीं हो पाई। आपको बता दें कि आगामी 9 january को भाजपा लखनऊ में एक बड़ी रैली करने की तैयारी में थी। पार्टी सूत्रों के अनुसार प्रधानमंत्री मोदी की इस रैली के आयोजन के बाद से भाजपा की सभी जनविश्वास यात्राएं हो पाएंगी। uttar pradesh लेखपाल भर्ती के लिए कल 7 january से करें आवेदन। uttar pradesh लेखपाल भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। uttar pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने बुधवार को आठ हजार पिचासी वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया। योग्य व इच्छुक उम्मीदवार U P S S S C dot gov dot in पर जाकर कल 7 january 2022 से आवेदन कर सकेंगे। इस भर्ती के लिए केवल वही अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने यूपीएसएसएससी की पीईटी दी थी। लेखपाल परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों की शॉर्टलिस्टिंग उनके पीईटी 2021 के स्कोर के आधार पर की जाएगी। गडकरी, राजनाथ और सीएम yogi ने किया लखनऊ कानपुर एक्सप्रेसवे का शिलान्यास। यूपी के लिए 7 एक्सप्रेसवे हाईवे का ऐलान। केंद्रीय भूतल परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और सीएम yogi आदित्यनाथ ने बुधवार को लखनऊ कानपुर एक्सप्रेसवे सहित 14,199 करोड़ की 8 बड़ी परियोजनाओं की सौगात दी। खराब मौसम की वजह से गडकरी का चार्टर्ड प्लेन चकेरी एयरपोर्ट पर नहीं उतर सका, इसलिए गडकरी ने लखनऊ से ही वर्चुअल शिलान्यास किया। इस मौके पर सभा को संबोधित करते हुए नितिन गडकरी ने यूपी की कानून व्यवस्था की तारीफ की।
यूपी विधानसभा चुनाव इत्र नगरी के साढ़े आठ सौ बूथ्स पर होगी वेबकास्टिंग, कहीं से भी बैठकर देख सकेंगे वोटिंग। इस साल होने जा रही विधानसभा चुनाव को लेकर कई तरह के इंतजाम में बढ़ोतरी होगी, कुछ नई व्यवस्थाएं शुरू होंगी। चुनाव के दौरान बूथों पर वेबकास्टिंग भी कराई जाएगी। जिले के 435 मतदान केंद्रों के साढ़े आठ सौ बूथ पर यह सुविधा रहेगी। इन बूथ पर हो रही वोटिंग को कहीं से भी देखा जा सकेगा। सहायक जिला निर्वाचन अधिकारी विनीत कटियार ने बताया कि जनपद के तीनों विधानसभा क्षेत्रों के साढ़े आठ सौ बूथ्स पर वेबकास्टिंग होगी। लखनऊ के चार चौराहों पर बनेंगे स्काई वॉक, जाम से निजात के साथ खरीदारी भी होगी आसान। लखनऊ में जहां सुबह से शाम तक जाम लगा रहता है, उन सड़कों पर नाम मात्र का ट्रैफिक होगा। सड़क के ऊपर एक फ्लाईओवर नुमा स्काई वॉक होगा, जहां आराम से टहलते हुए फुटपाथ दुकानदारों से खरीदारी कर सकते हैं। स्मार्ट सिटी परियोजना में ऐसे तीन स्थायी स्काई वॉक के लिए चिन्हित किए गए। कमिश्नर रंजन कुमार के अनुसार स्वास्थ्य भवन चौराहा, डॉलीगंज चौराहा और मनकामेश्वर मंदिर चौराहे को इसके लिए चुना गया है। यूपी में गैंगस्टर्स की जब्त होगी प्रॉपर्टी, पहली बार लागू हुई ये नियमावली। अपराधियों पर गैंगस्टर की कार्रवाई होने पर अब सीधे उनकी संपत्ति जब्त होगी। पहले संपत्ति जब्त करना वैकल्पिक था। uttar pradesh में पहली बार लागू हुई गैंगस्टर नियमावली 2021 को लेकर डीएम ने स्थानीय स्तर पर आदेश जारी कर दिया। नियमावली में कई महत्वपूर्ण बदलाव किए गए। विधानसभा चुनाव को लेकर सोमवार की रात पुलिस के अधिकारियों और थानाध्यक्षों की बैठक में नई नियमावली के बारे में जानकारी दी गई। संपत्ति जब्ती की रिपोर्ट आने पर जिलाधिकारी स्वयं या किसी विधि अधिकारी से संपत्ति की जांच करा सकते हैं। पीसीएस 2022 के लिए आवेदन इसी माह के अंत में शुरू होंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग नए साल में युवाओं के लिए दो बड़ी भर्ती शुरू करने जा रहा है। आयोग की सबसे प्रतिष्ठित सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2022 के लिए जनवरी अंत तक आवेदन शुरू होंगे। आयोग के अध्यक्ष संजय श्रीनेत के अनुसार अब तक पीसीएस के अड़सठ पदों के अधियाचन मिल चुके हैं। अधियाचन प्रेषित करने के लिए शासन से पत्राचार चल रहा है। अगले दस दिनों में स्टाफ नर्स पुरुष के तकरीबन 448 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन लिए जाएंगे। काशी विश्वनाथ में भारी भीड़, शिवलिंग के स्पर्श पर स्थायी रोक की तैयारी, नहीं हो सकेगा गर्भगृह में प्रवेश। पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में काशी विश्वनाथ धाम के लोकार्पण के बाद से भारी भीड़ उमड़ रही है। भीड़ को नियंत्रित करने के लिए मंदिर और जिला प्रशासन को मशक्कत करनी पड़ रही है। लगातार उमड़ रही भारी भीड़ को देखते हुए बाबा के स्पर्श और गर्भगृह में प्रवेश पर स्थायी रोक की तैयारी हो रही है। भक्तों को बाहर से ही झांकी दर्शन कराई जाएगी। जलाभिषेक के लिए गर्भगृह के पास विशेष पात्र लगाए जाएंगे। पश्चिमी यूपी में रिमझिम बारिश से बदला मौसम का मिजाज, ठंड बढ़ी, हाथ पैर पड़े सुन। पश्चिमी उत्तर प्रदेश और दिल्ली एनसीआर के क्षेत्रों में बुधवार की सुबह से हो रही रिमझिम बारिश ने मौसम का मिजाज बदल दिया। इससे पारा सामान्य से काफी नीचे आ गया। रिमझिम बारिश से बड़ी ठंडक ने लोगों को घरों में ही रहने के लिए मजबूर किया। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बुधवार की सुबह आसमान में काले बादल छा गए। दिन निकलने के साथ ही रिमझिम बरसात शुरू हुई। सूरज के नहीं दिखने और रिमझिम बरसात में मौसम में ठंडक हो गई। ठंडी हवाओं ने भी सर्दी का लोगों को एहसास कराया।
हर महीने बुजुर्गों को नौ हजार देगी मोदी सरकार, ऐसे करें अप्लाई प्रधानमंत्री मैं वंदन योजना। देश भर में एलआईसी के द्वारा लॉन्च की गई मैं वंदन योजना की चर्चाएं हर वर्ग में हैं जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं। ऐसे में हम आपके लिए ला रहे हैं इस योजना का पूरा अपडेट और सही जानकारी, क्योंकि इस योजना को पहले बंद करने का निर्णय किया गया था, लेकिन केंद्रीय कैबिनेट में इसे पास करने हेतु इसकी सीमा बढ़ाकर इसमें इन्वेस्ट करने की तिथि मार्च 2023 है। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के तहत एक हजार से लेकर दस हजार रुपए तक की पेंशन भी मिलती है। इस पीएम वंदना स्कीम 2022 के अंतर्गत 10 वर्ष तक 8% के निश्चित सालाना रिटर्न्स की गारंटी के साथ पेंशन सुनिश्चित की जाती है। बढ़ते corona संक्रमण के कारण यूपी में कांग्रेस की मैराथन दौड़ स्थगित। बरेली के बिशप मंडल इंटर कॉलेज के दौरान मैदान में आयोजित कांग्रेस मैराथन में 20 से अधिक लड़कियां चोटिल हो गईं। मैराथन में भगदड़ की स्थिति बन गई, जिसके बाद कांग्रेस ने यूपी में होने वाली सभी रैलियों और कार्यक्रम को स्थगित कर दिया। कांग्रेस लड़की हूं लड़ सकती हूं अभियान के तहत पूरे प्रदेश में मैराथन आयोजन करा रही थी। मौसम का असर या corona के मार, yogi और गडकरी की रैलियां रद्द, पीएम मोदी की नौ को लखनऊ में प्रस्तावित रैली हो सकती है कैंसिल। अचानक uttar pradesh में दो राजनीतिक दौरे रद्द हो गए। पहला दौरा यूपी के सीएम yogi आदित्यनाथ का था, जहां उन्हें ग्रेटर नोएडा में रैली करनी थी और कई परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण करना था। वहीं दूसरा दौरा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी का था। नितिन गडकरी को प्रयागराज के श्रृंगवेरपुर धाम में पांच हजार करोड़ से ज्यादा की परियोजनाओं की सौगात देने वाले थे। इसी तरह दो हजार एक सौ उन्नीस करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली राम वन गमन मार्ग परियोजना का भी गडकरी को शिलान्यास करना था, मगर उनका दौरा भी रद्द हो गया। छात्रों के लिए छह लाख रुपए तक स्कॉलरशिप पाने का मौका। स्कॉलरशिप प्रोग्राम किसी छात्र के लिए करियर का नया रास्ता खोल सकता है। इसके साथ ही स्कॉलरशिप प्रोग्राम आर्थिक रूप से छात्रों की मदद करता है। corona के दौर में जब कई लोग आर्थिक परेशानियों से गुजर रहे हैं, ऐसे में स्कॉलरशिप में बहुत मदद मिल सकती है। हम यहाँ आपको उन स्कॉलरशिप के बारे में जानकारी दे रहे हैं जिसमें आप जनवरी और फरवरी में अप्लाई कर सकते हैं। आदित्य बिरला कैपिटल लिमिटेड कक्षा एक से बारह तक और ग्रेजुएट छात्रों को पढ़ाई में आगे बढ़ने में उनकी मदद करता है। ये स्कॉलरशिप उन छात्रों के लिए है जिन्होंने कोविड के कारण अपने माता-पिता को खो दिया है। यूपी पुलिस विभाग में जनवरी में जारी होगा नोटिफिकेशन, जाने के आधार पर होगा सिलेक्शन। uttar pradesh पुलिस विभाग में इस वक्त सिपाहियों के करीब उनतीस हजार पद खाली हैं। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि इनमें से पच्चीस हजार पदों को भरा जाएगा। 2018 के बाद पुरुष और महिलाओं के इतने सारे पदों पर पहली बार भर्तियां होंगी। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि इन पदों पर भर्तियां कैसे होंगी। यूपी सरकार से मंजूरी मिलते ही यूपी पुलिस कांस्टेबल के इन पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद भर्ती से रिलेटेड योग्यता व अन्य डिटेल्स जारी कर दी जाएंगी।
किसानों के लिए लोन से जुड़ी खुशखबरी, एक और तोहफा दे सकती है मोदी सरकार। सूत्रों के अनुसार कृषि क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार एक फरवरी को पेश होने वाले 2022-23 के बजट में कृषि ऋण लक्ष्य को बढ़ाकर लगभग 18 लाख करोड़ रुपए कर सकती है। चालू वित्त वर्ष के लिए सरकार का कृषि ऋण लक्ष्य 16.5 लाख करोड़ रुपए का है। सूत्रों ने कहा है कि सरकार हर साल कृषि क्षेत्र के लिए ऋण लक्ष्य को बढ़ा रही है और इस बार भी 2022-23 के लिए लक्ष्य को बढ़ाकर 18 से 18.5 लाख करोड़ रुपए कर सकती है। दस लाख की कमाई पर भी नहीं देना पड़ेगा एक रुपया इनकम टैक्स। अक्सर लोग कहते हैं कि उनकी कमाई सालाना पांच लाख रुपए से थोड़ी ज्यादा है, फिर भी उन्हें आयकर देना पड़ जाता है। दरअसल नया साल दस्तक दे चुका है और टैक्स बचाने के लिए लोग जोड़ तोड़ में जुट गए। आप 31 मार्च 2022 तक टैक्स सेविंग के लिए कदम उठा सकते हैं। आयकर नियम कहता है कि सालाना 2.5 लाख तक की कमाई पर कोई टैक्स नहीं देना होगा। 2.5 से 5 लाख रुपए की आमदनी पर 5% टैक्स का प्रावधान है। इस स्लैब को देखकर साफ है कि 10 लाख रुपए से ज्यादा की कमाई पर 30 फीसदी टैक्स लगेगा, लेकिन अगर आप चाहें तो आपको एक भी रुपया टैक्स नहीं देना होगा। अगर आपकी सैलरी सालाना 10.50 लाख रुपए है तब भी आप निवेश और आयकर छूट का लाभ उठाकर टैक्स की पूरी रकम को बचा सकते हैं। सिलेंडर पर नहीं मिल रही सब्सिडी तो आज से ही करें ये काम, खाते में आएगी धनराशि। अगर आप रसोई गैस का इस्तेमाल करते हैं और आपके बैंक खाते में एलपीजी गैस सब्सिडी का पैसा नहीं आ रहा तो परेशान होने की जरूरत नहीं। इसकी वजह आपके एलपीजी कनेक्शन एलपीजी कनेक्शन का आधार से लिंक नहीं होना हो सकता है। अगर आपने अपने एलपीजी को आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाया है तो आपके बैंक खाते में सरकार एलपीजी सब्सिडी का पैसा नहीं भेजेगी। नेपाल के नए नियम से आधा हो गया भारत से निर्यात, छोटे व्यापारियों को बड़ा नुकसान। नेपाल में आयात के नए नियम से भारत से सामानों के निर्यात पर विपरीत असर पड़ा है। निर्यात करीब आधा हो गया। आलम यह है कि अकेले सोनौली बॉर्डर से पहले जहां औसतन 500 तक मालवाहक नेपाल जाते थे, वहीं इस समय प्रतिदिन औसतन दो ढाई सौ मालवाहक ही जा रहे हैं। भारत से निर्यात में भी करीब साठ फीसदी गिरावट आ चुकी है। निजी अस्पताल कराएं ओपीडी मरीजों की corona जांच। जिले में corona संक्रमित मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। corona मरीजों की बढ़ती संख्या ने विभाग के अधिकारियों को चिंता में डाल दिया। विभाग के अधिकारी ओपीडी में इलाज के लिए पहुंचे मरीजों की corona जांच पर जोर दे रहे हैं। इसको लेकर सीएमओ ने पहल की है। सीएमओ डॉक्टर आशुतोष कुमार दुबे ने सरकारी अस्पतालों के साथ निजी अस्पतालों को निर्देश दिया कि ओपीडी में आने वाले संदिग्ध मरीजों की कोविड जांच हर हाल में कराई जाए। हम तो एक में ही परेशान हैं, मुसलमानों की चार शादियों पर बोले ओवैसी। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन नेता असदुद्दीन ओवैसी यूपी चुनाव में अपनी पतंग उड़ाने के लिए ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं। मुरादाबाद में उन्होंने वंचित समाज सम्मेलन में यूपी की yogi सरकार के साथ केंद्र की मोदी सरकार पर भी जमकर निशाना साधा।
इस दौरान उन्होंने ये भी कहा कि bjp वालों के दिमाग में बैठा है कि मुसलमान चार शादियां करता है, लेकिन हम तो एक में ही परेशान हैं। ओवैसी ने bjp पर निशाना साधते हुए कहा, इनके दिमाग में है कि चार चार शादियां करते हैं ये लोग, बताओ डेटा दो, हम एक में परेशान हैं, डेटा है कुछ तो बताओ, एक को ही एक से इंसाफ करना बहुत मुश्किल काम है, इनकी शादियां नहीं हुई इसलिए ऐसा कहते हैं। दूसरा कहते हैं कि बच्चे बहुत पैदा करते हैं, कहाँ है डेटा बताओ ना। मोदी ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि दो बच्चों का कानून नहीं बना सकते। यूपी में पंद्रह फीसदी मरीज omicron वेरिएंट से संक्रमित, सबसे ज्यादा केस लखनऊ में, कोविड के कुल मामले तीन हजार के पार। uttar pradesh में corona वायरस के नए वेरिएंट का खतरा बढ़ता जा रहा है। यूपी के दस जिलों में omicron ने दस्तक दे दी है। यहां पंद्रह फीसदी मरीज omicron वेरिएंट से संक्रमित मिले। कुल दो सौ पांच सैंपल सीक्वेंसिंग के लिए भेजे गए, जिसमें इकतीस में omicron की पुष्टि हुई। दरअसल मंगलवार को omicron के तेईस नए मामले सामने आए थे। नए वेरिएंट में जद में आने वाले कुल मरीजों की संख्या इकतीस पहुंच गई है। एसबीआई ग्राहकों को लगेगा बड़ा झटका, एक फरवरी से बढ़ेंगे सर्विस के चार्ज। देश का सबसे बड़े public sector bank State Bank of India ग्राहकों के लिए बड़ी खबर है। एसबीआई एक फरवरी 2022 से आईएमपीएस करने के नियमों को बदलने जा रहा है। एसबीआई की वेबसाइट के अनुसार बैंक ने एक फरवरी 2022 से आईएमपीएस ट्रांजैक्शन में एक नया स्लैब जोड़ा, जो दो लाख से पांच लाख रुपए तक का है। नए बदलाव के अनुसार अब एक फरवरी 2022 से दो लाख रुपए से पांच लाख रुपए के बीच आईएमपीएस के जरिए पैसा ट्रांसफर करने पर बीस रुपए प्लस जीएसटी चार्ज लगेगा। इससे पहले भारतीय रिजर्व बैंक ने अक्टूबर 2021 में आईएमपीएस के जरिए ट्रांजैक्शन की सीमा को दो लाख रुपए से बढ़ाकर पांच लाख रुपए कर दिया था। स्वतंत्र देव सिंह का akhilesh yadav पर तंज, बोले सपने देखना बुरा नहीं, लेकिन दिवा स्वप्न कभी सच नहीं होते। यूपी में जल्द होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर राजनीतिक दलों और नेताओं के बीच जबानी जंग तेज हो गई। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने दो दिन पहले बयान दिया था कि श्रीकृष्ण भगवान उनके सपने में रोज आकर कहते हैं कि तुम्हारी सरकार बनने जा रही है। इस पर सीएम yogi ने तंज कसते हुए कहा था कि सपने में श्रीकृष्ण कोस रहे होंगे कि जब तुम्हारी सरकार थी तो तुमने मथुरा, बरसाना, वृंदावन और बलदेव में कुछ नहीं किया। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने भी अखिलेश पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि सपने देखना तो अच्छी बात है, लेकिन akhilesh yadav दिवा स्वप्न देख रहे हैं। हम रोज ऐसे ही न्यूज लाते रहेंगे। यदि आपने अभी तक clean news UP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।